Good morning dear students. हालांकि आज हम लोग basically structural organisation in animal में एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम क्या चीज़ है, क्लासिफिकेशन ऑफ Epithelium, यानी एपिथेलियल टिश्यूज के कितने क्लासिफाई किए गए। तो हालाँकि जब भी अगर अपन टाइप्स ऑफ किसका देखेंगे, Epithelium का देखेंगे, तो ये एक्चुअल में जो भी होगा वो किस बेसिस पे होगा, तो on the basis of number of cell layer. किस पे? On the basis of number of cell layer, यानी सेल का लेयर कितना होगा उस बेसिस से अपन टाइप ऑफ Epithelium को क्या करते हैं, कंसिडर करते हैं। हालाँकि ये Epithelium देखो भाई, ये Epithelium दो ग्रुप में क्लासिफाई किया गया है। अब कहोगे सर कौन कौन से ग्रुप में? तो बेटा सबसे पहला जो होता है जिस चीज का नाम अपन क्या देते हैं, सिंपल Epithelium देते हैं, ठीक है। दूसरा कंपाउंड Epithelium देते हैं। क्लियर है? अब जब देखो ये सिंपल Epithelium रहा और ये कंपाउंड Epithelium रहा, ठीक है। सिंपल Epithelium पे सिंपली अगर वर्क करोगे तो ये क्या रहेगा, कंपोज्ड रहेगा किसका, of single layer of cells का। दूसरा फंक्शनल एज लाइनिंग ऑफ किसका, तो बॉडी कैविटीज, यानी लाइनिंग्स में प्रेजेंट रहेगा बॉडी कैविटी का, डक्ट्स का और किसका, ट्यूब्स का। जब वही कंपाउंड Epithelium के बारे में बात करेंगे तो ये कंपोज्ड होगा टू और मोर सेल लेयर से, ठीक है। और ये जो होगा प्रोटेक्टिव इन फंक्शन होगा। कारण अब देख लो कि जब कोई एक लेयर से ज्यादा लेयर का होता है तो वो एक ही काम करेगा ना, प्रोटेक्टिव करेगा। अरे ये बात समझ में, वो क्या हो गया, कंपाउंड Epithelium हो गया। नेक्स्ट, अब सिंपल Epithelium के बारे में देख लो कि ये जो है ये डिवाइड किया गया है ऑन the basis किसका, ऑफ शेप का, शेप के बेसिस पे और स्ट्रक्चरल मॉडिफिकेशन के बेसिस पे। आई बात समझ में, ऑफ सेल्स। अब जरा समझो ये कितने टाइप के होंगे। पहला, जिसे अपन कुछ नहीं कहते, जिसका सिंपल नाम क्या है, सिंपल स्क्वैमस Epithelium. क्या नाम है, सिंपल स्क्वैमस Epithelium. सेकंड का नाम है simple cuboidal Epithelium. Clear. Third है सिंपल कॉल्यूमनार Epithelium. क्लियर है बच्चे। नेक्स्ट है that is pseudo stratified जिसे कहते हैं। समझो ये तो सिर्फ इसके रहे, ठीक है, Epithelium के टाइप्स हो गए। कंपाउंड Epithelium आगे चल करके दिखेगा, लेकिन सबसे पहले अगर अपन डिस्कस करेंगे तो सिंपल स्क्वामस Epithelium के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अब चलते हैं अपन अपने फर्स्ट चहीते पर, जिसका नाम क्या है, ए ए क्यू आर, फर्स्ट सिंपल स्क्वैमस Epithelium. बेटा नाम याद रखना, इसका नाम सिंपल इस वजह से पड़ा क्योंकि ये एक समान होता है, और स्क्वैमस का मतलब कि बेटा ये जो भी होता है इसे आप इजीली स्क्वैश कर सकते हो। जैसे अगर देखोगे तो सेल आपको कुछ इस टाइप में क्या हो सकता है? ऑब्जर्व हो सकता है। मैं ये जनरल रफ स्केच बनाया हूं। क्या बनाया हूं? जनरल रफ स्केच बनाया। इसमें ये देखो, ये साइटोप्लाज्म हो गया, ये न्यूक्लियस हो गया, बोलो हाँ या ना, ठीक है। अब लेकिन ये ब्लैक वाला देखो, इसे सेल बाउंड्री कहते हैं। आई बात समझ में? अब समझो क्या होता है सिंपल स्क्वामस Epithelium. हालांकि जब भी सिंपल स्क्वामस Epithelium आप देख रहे हो तो कैसा लेयर है ये? सिंगल लेयर का बना हुआ है, ठीक है। सिंगल लेयर पे ये कैसा है? फ्लैट है, स्केल लाइक है, ठीक है। किसके साथ? With irregular boundaries. आई बात समझ में? अब यही वजह से इसका दूसरा नाम क्या पड़ जाता है? पेवमेंट Epithelium कहलाता है, फ्लैट होने के वजह से। कारण यह भी कह सकते हो क्योंकि ये टाइल्स लाइक अपीयरेंस है। घर में अगर जमीन पर देखोगे ना तो उसके जैसा अपीयर होने वाला ये पेवमेंट Epithelium है। ध्यान रखना डियर स्टूडेंट्स। अब जरा ये देखो, वेवी अपीयरेंस है ना, वेवी अपीयरेंस के वजह से इसे टेसेलेटेड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? टेसेलेटेड Epithelium कहते हैं। जो क्या है ये? वेव वेवी अपीयरेंस देता है। क्लियर है डियर स्टूडेंट्स? अब इसका अगर फंक्शंस पढ़ा जाए, क्या पढ़ा जाए? फंक्शंस। फंक्शंस में ये क्या-क्या करता है तो देखिए, फंक्शंस में सबसे पहले ये कहां पे पाया जाता है? तो फाउंड इन लाइनिंग ऑफ किसकी? बोलो भाई, फर्स्ट बाउमन्स कैप्सूल में, जो किडनी में प्रेजेंट होता है बेटा, है ना, जिसे ये बन जाता है पोडोसाइट। क्लियर? नेक्स्ट होता है एल्वियोली में। एल्वियोली मतलब लंग्स में, ठीक है, आई बात समझ में, जिसका नाम अपन क्या देते हैं, न्यूमोसाइट्स देते हैं बच्चे, ठीक है। अब फिर किसमें, मीजोथीलियम, आई बात समझ में। मीजोथीलियम एक्चुअल में क्या होता है, ये कवरिंग होता है कैविटीज का, कवरिंग ऑफ कैविटी, और कैविटी को बाय-, ये बायोलॉजिकल टर्म से क्या नाम देते हैं, सीलोम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है एंडोथीलियम। एंडोथीलियम ब्लड वेसल्स में, ठीक है, ब्लड वेसल्स का सबसे अंदर वाले नाम का एंडोथीलियम होता है। अब कहोगे सर ये मीजोथीलियम कवरिंग ऑफ सीलोम कहां पर है सर? तो बेटा जैसे कि लंग्स हो गया, हार्ट हो गया और बॉडी की कैविटी हो गई, पेरिटोनियम जिसे कहते हैं, ये सब में, सब में मीजोथीलियम प्रेजेंट होता है। अरे बात समझ में डियर स्टूडेंट्स। अब ट्रिक्स इसका पूछा जाए कि बंदा ये कहां पे प्रेजेंट होता है, क्या का आंसर दोगे? साहेब। क्या आंसर दोगे? साहेब। एस से सेरोसा अन्य नड़ी में, ए से एल्वियोली, एच से हेनलेज लूप, किसमें? Henle's loop. ए से, आ, ई से एंडोथीलियम, बी से बाउमन कैप्सूल। कोई दिक्कत? ये हो गया क्या? साहेब हो गए अपने। नेक्स्ट डियर स्टूडेंट्स, अब, अब चलते हैं अपन सेकंड, जिसका नाम क्या है? <clears throat> Simple cuboidal Epithelium. अब कहोगे वाह सर वाह। सिंपल क्यूबॉइडल में बेटा समझो ये जो भी दिखेगा वो कुछ इस टाइप में दिखेगा, ठीक है।
बाकी सब क्लियर है? ये सेल मेम्ब्रेन होगा, न्यूक्लियस होगा, साइटोप्लाज्म होगा, बेसमेंट मेम्ब्रेन होगा। कोई दिक्कत डियर स्टूडेंट्स? ये क्या है? सिंपल क्यूबॉइडल Epithelium है। अब जरा देख लेना, सेल्स कैसे आपको दिख रहे हैं, क्यूब लाइक है, बोलिए हाँ या ना, ठीक है। इस चीज का नाम अपन जर्मिनल Epithelium भी कहते हैं। अब कहोगे क्यों कहते हैं जर्मिनल Epithelium? क्यों भाई? क्योंकि ये प्रेजेंट होता है गोनैड्स में, और गोनैड्स मतलब टेस्टिस एंड ओवेरी में। ओवेरी में ये ओवम का फॉर्मेशन में हेल्प करता है, जबकि टेस्टिस में स्पर्म का फॉर्मेशन में ये हेल्प करता है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब इसका मेन फंक्शंस जो देखोगे, सिर्फ तीन फंक्शन होता है। पहला एब्जॉर्प्शन का, कोई दिक्कत? दूसरा सिक्रीशन का, तीसरा एक्सक्रीशन का। ये इसके तीन मेन फंक्शन होते हैं। अब ये कहां कहां पाया जाता है तो इसका एग्जाम्पल देख लो। पहला होता है वेसिकल्स ऑफ थायराइड ग्रंथि, कोई दिक्कत dear students? Next acini of pancreas में, ठीक है, स्वेट ग्लैंड में, बोलिए कोई दिक्कत? Next iris, choroid, ciliary body, वो भी किसका? आई का, प्लस ट्यूब्यूलर पार्ट होता है किसका? नेफ्रॉन का। नेफ्रॉन का ट्यूबुलर पार्ट में पाया जाता है। अब ये जो सेल है आइरिस, कोरॉइड, सिलियरी बॉडी बेटा आंख में पाया जाता है। स्वेट ग्लैंड पसीने वाली ग्रंथि, एसिनी ऑफ पेनक्रियाज जो हमारे पेनक्रियाज कैसे बताऊं, पेट में जठर के पास प्रेजेंट होता है उसे पेनक्रियाज कहते हैं, है ना, उसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसका मॉडिफिकेशन देख लो भाई। बेटा मॉडिफिकेशन दो ही टाइप के होंगे ना। पहला, अगर मॉडिफिकेशन का फर्स्ट बात करोगे और सेकंड बात करोगे तो इसके ऊपर क्या हो जाएगा, एक क्यूबॉइडल होने के वजह से माइक्रोविली प्रेजेंट हो जाएगा। बोलो हाँ। दूसरा, सीलिया प्रेजेंट हो जाएगा। ये है। अब जरा देखो, अगर ये माइक्रोविली प्रेजेंट हुआ तो इस चीज को कहेंगे अपन ब्रश बॉर्डर्ड क्यूबॉइडल Epithelium. क्यों भाई? क्योंकि इसके ऊपर, अ, माइक्रोविलाई है। क्लियर है? फिंगर लाइक अपीयरेंस हो गया, ठीक है। इसके ऊपर क्या है? सीलिया है। इसका नाम क्या देंगे? Ciliated cuboidal Epithelium. बोलो नाम बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत? अब कहोगे कि ये कहां पे पाया जाएगा, तो ये प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स जो कि किडनी में नेफ्रॉन में प्रेजेंट होता है, जबकि सीलिएटेड Epithelium ये दो जगह, यही नेक ऑफ नेफ्रॉन में है ना, और दूसरा कलेक्टिंग डक्ट में, वो भी कहां? किडनी के अंदर, और ये भी किस में? किडनी में डियर स्टूडेंट्स। अब समझ में आया नाम कैसे जनगणना करेंगे इनका, ठीक है। आगे चल करके अपन स्टीरोसीलिया भी देख लेंगे कॉलमनार Epithelium में।